आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन कहता है an alternating voltage E equal to E naught sin omega t is applied across the coil of inductor L. The current flowing through the circuit at any instant is. तो आपने को चार ऑप्शन दिए करंट के, तो अपने को बताना है इसमें से कोई सही ऑप्शन कौन सा है, ठीक है। तो देखो अपने को दिया है ये क्या ई मतलब क्या वोल्टेज दिया अपने को as a function of T, क्या है E naught sine omega t, ठीक है। और देखो एक कॉइल है, उसका इंडक्टेंस क्या है L है, और इसके अक्रॉस ये क्या है पोटेंशियल डिफरेंस, ये किसके साथ वेरी कर रहा है टाइम के साथ, ठीक है। ये अप्लाई किया तो अपने को बोलना है current flowing through the circuit at any instant क्या होगा। अभी कैसे निकालेंगे, देखो अपने को पता है जो इंडक्टर के अक्रॉस वोल्टेज रहता है वो कैसे लिखते हैं, इसका फॉर्मूला क्या होता है V L equal to L D I upon D T, है ना, ऐसे लिखते हैं अपन इंडक्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। अब ये इक्वेशन अपन यूज़ करेंगे। देखो इंडक्टर के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो कितना है E naught sine omega t, तो मैं रख देता हूँ इधर E naught sine omega t, ठीक है, equal to L inductor inductance है, ठीक है, साइन और sorry D I by D T निकालना है, D I upon D T. अब देखो मेरे को क्या करंट चाहिए ना, ठीक है, तो मैं इक्वेशन को देखो रीअरेंज करूँगा तो क्या आएगा रीअरेंज करने के बाद L D I D T को इधर लेके जाता हूँ E naught sine omega t D T, ठीक है। अब देखो मैं इंटीग्रेट करूँगा दोनों साइड, इधर और इधर, ठीक है। ई नॉट तो कांस्टेंट है, एल भी कांस्टेंट है, तो बाहर निकल निकलेंगे ऑब्वियस है, sine omega t D T का, डी टी का इंटीग्रेशन करेंगे और डी आई का इंटीग्रेशन किया तो क्या मिलेगा अपने को पूरा करंट मिलेगा, ठीक है, जो अपने को चाहिए, ठीक है। तो ये मैं एल नीचे लेके जाता हूँ इधर, तो ये क्या बचेगा ई नॉट एल, और sine omega t D T का इंटीग्रेशन क्या होगा, नीचे ओमेगा आएगा, है ना, इंटीग्रेशन के रूल से, और इसका क्या आएगा माइनस कॉस omega t, ठीक है, और इधर क्या आएगा current as a function of time, ठीक है, यही अपने को निकालना है। तो मेरा current as a function of time क्या है E naught omega L minus इधर और कॉस omega t, ठीक है। अब इसको देखो अब कैसे लिख सकते हैं अपन, E naught upon omega L sine omega t minus pi by two. अब ऐसा कैसे लिखा मैंने, सिंपल है, अपना ट्रिग्नोमेट्री लगा लो, sine pi by two minus theta कितना होता है कॉस थीटा, लेकिन अगर मैंने इसका उल्टा किया तो बस एक माइनस साइन और आ जाएगा, ठीक है। तो ये आ, आ गया मेरा current as a function of time. तो ये कौन सा ऑप्शन है अपना, ऑप्शन नंबर टू। तो ये मेरा फाइनल आंसर।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।